हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक TechEeAdda पे। फ्रेंड, आरआरबी की तरफ से काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है। आरआरबी आपके NTPC CBT-2 का जो पेपर लेगा उसमें लेवल 5, लेवल 3 और लेवल 2 का पेपर बचा हुआ है, जो कि आपका आगामी 12 जून से स्टार्ट होगा। और इसके इस बार सेंटर जो हैं वो आपके घर से, गृह जनपद से 500 किलोमीटर के दायरे में ही रहने की पूरी उम्मीद है। और यहाँ बताया गया है प्रयागराज का, हम आपको बताएंगे कौन कौन से सिटी में आपका प्रयागराज का सेंटर बनाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस समय पेपर में न्यूज़ पब्लिश हो रहा है। इस बार 500 किमी के दायरे में ही रहेंगे रेलवे एनटीपीसी परीक्षा का केंद्र, इन शहरों में बनाए गए हैं सेंटर। इसके पहले फ्रेंड हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे आपको रेलवे की सारी अपडेट मिलेगी। प्लस आपका जो 9 मई को पेपर हुआ था यहाँ पे लेवल 6 के दोनों शिफ्ट, और 10 मई को जो आपका पेपर हुआ था उसके लेवल 4 का एक ही पेपर हुआ था। इसके सारे रीजनिंग वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन हम ऑलरेडी करा चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। आज ही के दिन पे हमने 9 मई को आपके लेवल 6 में जो आपका पेपर हुआ है मॉर्निंग में, उसके मैथ के क्वेश्चन को भी सॉल्व करा चुके हैं। आगे हम आपके जो बचे हुए 2 शिफ्ट हैं उनके भी मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करा देंगे। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए, यहाँ पे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इस अब इस वीडियो में है आप देखिए, इसके पहले जो आपका गत 9 मई को लेवल 4 और 6 की परीक्षा हुई थी, दूर दराज वाले राज्यों में परीक्षा केंद्र बना दिए जाने की वजह से अभ्यर्थियों को कई परेशानी को देखते हुए इस बार आरआरबी ने अधिकतम 500 किलोमीटर के दायरे में आने वाले शहरों को ही परीक्षा केंद्र बनाए जाने का दावा किया है। मतलब मैक्सिमम आपका 500 किलोमीटर रह सकता है। अब थोड़ा मोड़ा ज़्यादा और कम भी हो सकता है, जिस हिसाब से आपकी सिटी से उस परीक्षा केंद्र की दूरी होगी। यहाँ पे अगर बात किया जाए प्रयागराज, तो प्रयागराज में टोटल 36 केंद्र बनाए गए हैं अलग अलग शहर में। अभी आपको शहरों के नाम भी हम बताएंगे। यहाँ पे अब आगे देख, अब जो है आपका पेपर होने वाला है किसका है, लेवल 2, 3, 5 के अधीन आने वाले पदों पर परीक्षा 12 जून से होगी। साथ ही इस परीक्षा में 1.69 लाख अभ्यर्थी शामिल होना है। इस बार क्या है, इस पिछली परीक्षा में अभ्यर्थियों को हुई परेशानी को देखते हुए इस बार आरआरबी प्रयागराज के अधीन सीबीटी 1 में सफल अभ्यर्थियों की परीक्षा केंद्र 500 की किमी के दायरे में ही शहरों में बनाए जाने का दावा किया है आरआरबी प्रशासन ने किया है। आरआरबी प्रयागराज के चेयरमैन आरएस जमाली ने बताया है कि सीबीटी 1 में सफल अभ्यर्थियों को ही सीबीटी 2 में शामिल होने देंगे। ये तो सबको ही पता है भाई। उन्होंने बताया है इस बार टोटल अब बताया है कि लेवल 2 में आपके छिहत्तर हज़ार पाँच सौ बावन विद्यार्थी हैं, लेवल 3 में है आपके इकतीस हज़ार दो सौ आठ और लेवल 5 में है लगभग बासठ हज़ार अड़तीस अभ्यर्थी शामिल होंगे। बता दें कि लेवल 2 में junior clerk cum typist, account clerk cum typist आदि के छः सौ अट्ठावन पद हैं। लेवल 3 में कमर्शियल कम टिकट क्लर्क आदि के 269 और लेवल 5 में गुड गार्ड्स और सीनियर कमर्शियल कम क्लर्क आदि के पच्चीस सौ सत्तासी पद हैं। अगर आपको लग रहा होगा टोटल पद हैं तो ये सबसे बात हो रही है आरआरबी प्रयागराज की, जिसको अभी आरआरबी इलाहाबाद के नाम से जाना जाता है। कुछ दिन में आरआरबी प्रयागराज में ये चेंज हो जाएगा। तो वहाँ पे टोटल इतने हैं। टोटल यहाँ पे बच्चे कौन कौन से हैं? लेवल टू में छिहत्तर हज़ार हैं, लेवल थ्री में इकतीस हज़ार दो सौ आठ और लेवल फाइव में है बासठ हज़ार अड़तीस बच्चे यहाँ पे आपके शामिल होंगे। अब इसके बाद जो इनका सेंटर बनाया गया है वो हम देखते हैं। यह आपका आरआरबी प्रयागराज ने टोटल नौ शहरों में आपके सेंटर बनाए हैं। नौ शहरों में पूरे बत्तीस परीक्षा केंद्र हैं। कि सिटी कितनी है? नाइन। और आपके सेंटर कितने हैं? आपके थर्टी टू। तो नौ सिटी हैं, उसमें आपके बत्तीस सेंटर बनाए गए हैं। और जिसमें आप, जिस सिटी में आपका एक बार पेपर होगा, जिस लेवल फाइव का पेपर है, उसी सिटी में आपका लेवल टू और लेवल थ्री का भी पेपर होगा। तो इसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है और सबका डिफरेंट डिफरेंट डेट पे है। और आरआरबी प्रयागराज का तो बारह बारह जून से स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे यूपी पीसीएस का जो पेपर था उसका विरोध हुआ था, तो उसके चक्कर में इन्होंने अपना डेट को एक्सटेंड कर दिया है। बारह जून को यूपी पी यूपी पीसीएस वाला जो पेपर है वो कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आरआरबी अपना स्टार्ट करेगी। अब यहाँ पे क्या है, आरआरबी प्रयागराज के अधीन बारह जून को शुरू होने वाली सीबीटी टू की परीक्षा नौ शहर बत्तीस केंद्र में होगी। आरआरबी प्रयागराज के चेयरमैन के अनुसार परीक्षा प्रयागराज के साथ, देखिए सिटी कौन कौन सी है, पहला तो प्रयागराज, प्रयागराज में है, दूसरा है मुरादाबाद में, तीसरा है रुड़की और देहरादून में, ग्वालियर में, झांसी में, कानपुर में, अलीगढ़ में, आगरा में बनाए गए हैं। तो प्रयागराज का सेंटर कहाँ कहाँ पड़ेगा आपका? एक तो प्रयागराज है, दूसरा है मुरादाबाद, तीसरा है रुड़की, चौथा है देहरादून, फिर ग्वालियर भी है, झांसी भी है, कानपुर भी है, अलीगढ़ भी है, आगरा भी है। ठीक, तो जो आपके घर से पास होगा, जो भी जिला आपके घर से पास होगा, मैक्सिमम चांस है आपका उसमें, उसी में पड़े आपका आपका सी बी टी टू का जो level five, level three, level two का एग्जाम है। अब यहाँ टोटल कितने थे, देखिए क्यों किया गया है। देखिए ये बारह को प्रयागराज छोड़ अन्य आरआरबी के अधीन आने वाले वालों का पेपर होगा, मतलब कि प्रयागराज में जो नहीं है उनका बारह जून को और हो सकता है। ये हम आपको पहले बता चुके हैं। आरआरबी के टोटल एट जोन है, एट जोन है जो जिनका पेपर बारह जून से होगा। बाकी बचे हुए तेरह जून का पेपर पहले आठ जून वालों का ख़त्म हो जाएगा, बारह, तेरह, चौदह को, बाकी का पंद्रह से स्टार्ट होगा, पंद्रह, सोलह और सत्रह, टोटल बारह जून से स्टार्ट होगा, सत्रह जून को आपका इसका पेपर समाप्त हो जाएगा। तीन दिन इसका होगा, तीन दिन इसका होगा। ठीक, तो आरआरबी प्रयागराज के अधीन आने वाले अभ्यर्थियों के लिए राहत भरी खबर है, उनके लिए यह परीक्षा बारह जून को नहीं होगी। दरअसल बारह को ही यूपी पीसीएस प्री का परीक्षा है, इस वजह से आरआरबी के अभ्यर्थी मांग कर रहे थे कि उनकी परीक्षा बारह को न हो। फिलहाल आरआरबी प्रयागराज ने स्पष्ट कर दिया है कि बारह जून को आपका कोई पेपर नहीं होगा।
तो फ्रेंड, ये तो न्यूज़ काफ़ी अच्छी है, लेकिन इस समय आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अभी जितने भी आपका नाइन और टेन मई को जो आपका पेपर हुआ है उसके अंदर जो भी आपका पेपर इस बार का आपको आपको पता ही है, पेपर इस बार का लेवल काफ़ी अच्छा रहा है। तो जो भी पेपर आया है उसको प्रॉपर आप एनालिसिस करिए। तो इसलिए हम आपका लेवल सिक्स और लेवल फोर के रीजनिंग वाले सारे पेपर का एनालिसिस करा चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाइए और आराम से देखिए कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे और कौन कौन सा इसमें ट्रिक नया लग सकता है। अब इसके बाद हम कर रहे हैं आपके एक मैथ का भी हम करा चुके हैं जो कि नौ मई को पहले शिफ्ट में आया था, और बाकी बचे हुए शिफ्ट जो है उनको भी आने वाले दिन में हम करा देंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching this video.